चेष्टा करें तो यह हमको भगवान की जानकारी, भगवान की प्राप्ति हो जाती है। चेष्टा नहीं करें तो हमको कुछ नहीं मिलता है। यह संसार भी नहीं मिलता है। तो आए आज के सत्संग में भगवान क्या कह रहे हूं अरजुन को। वहां से हम सत्संग प्रारम करें भगवान को पहचाने भगवान सब जगा है कोई जगा ऐसे नहीं जो भगवान नहीं हो यह सब चीजें ध्यान से प्राप्त होती है ज्यान से प्राप्त होती है प्रेम से प्राप्त होती है या सेवा करने से प्राप्त होती हैं यह भगवान को पहचानने के मार्ग रास्ते हैं यदि आप प्रेम करना सीख जाए तो भगवान का आबास होता है अनभव होता है यदि आप ध्यान करना सीख जाए तो भगवान का अनभव होता है येदि आप भगवान की सेवा करें तो भगवान का अन्भा होता है येदि आप सत्संग में शास्त्रों का रिलाइज्ड जो भगवान की शुद्ध वक्तें उनके मुखारबिन से भगवान की प्रती कुछ स्रवन करें तो भगवान का अन्भा होने लगता है ये इमार्ग हैं भगवान को जानने के भगवान को पहचानने के भगवान ने ये इशारे दिये है अपने आपको जानने के अपने धाम को पहचानने के लिए हमको ये सब सला दी हैं गीता के अंदर किस प्रकार से ये जीव मुक्त हो करके और भगवान के धाम को प्राप्त कर लेता है यह सबसे बड़ा सबसे वड़ी उपलब्दी है जीवन की कि आपको परमधाम मिल जाए परमधाम का वासी बनाने यह सबसे बड़ा व्यवसाय है आपकी जीवन का कि आपको परम लाव मिल जाए और इसके मार्ग बतला है कि इन इन मार्गों से आपको यह मिल सकता है ब्गोन काते कि तुरुण आसमों पाह। Pूठ पापा, यज्यरिष्ट्वाश्वर्गतिम प्राथियन ते, ते पुर्णममासाध् सुरुण्दर लोकम इस्णनति दिव्यान डिवीदेव भोगान। ब्हुत से लोग वेदों में जो दान पुर्ण का महतु दिया है और स्वर्ख तक जाने के लिए उचे सुखों को भोगने के लिए जो सला दिये उस सला को मानने वाले वेदों की उस सला को मानने वाले वो भी सला एक आदमी को उचे इस्तर पर उठाने के लिए ही दी है पाप कर्मों से बाहर निकालने के लिए दी गई है ये थोता प्रलोवन नहीं है उचे लोग हैं, देव लोग हैं मह लोग हैं, जन लोग हैं, तप लोग हैं गह लोग हैं, स्वर्ग लोग हैं, सत्त लोग हैं, ब्रह्म लोग ये साथ उचे इस्तर इस ब्रह्मान में उचे लोकों के हैं साथ नीचे के इस्तर के लोकों के हैं तल बितल सुतल तलातल रसातल इत्यादि ये चौदे भुवन बोला है इनको तीन लोक में ये चौदे भुवन है तो साथ डिविजन्स उपर को है और साथ डिविजन्स नीचे को है स्वर्ग लोग में एक ही नहीं कई लोग है कई धाम है कई प्लानेट्स हैं स्वर्ग लोग एक इस्तर का नाम है वहां का राजा इंद्र है ऐसे जन लोग है महें लोग हैं, गहें, तप लोग हैं, यह सब उच्छे लोग हैं, यह अपने अपनी तपष्चाओं से, पुर्ण कर्मों से प्राप्त होते हैं, यह सब चीजें वेदों में लिखी हैं, वेद इस बात को बतलाते हैं, तो पुर्णम असाद्य जो असाद्य पुर्णों से जो बिलते हैं बड़े भारी पुर्ण कर्म करने से जो देव लोक मिलते हैं स्वर्ग लोक मिलता है वो पद्धिती भी वेदों में बतलाई है तो ये पद्धिती बुरी तो नहीं है कोई जिन लोगों की संसार को भोगने की अभिलाशाएं बाकी है और बड़ी-बड़ी अफ़ाशाएं है उनको कहा गया है कि तुम बुरे कर्मों में मत उत्रो इन अभिलाशाओं को पूर्ण करने के लिए इंद्रियत्रप्ति के लिए तुम अच्छे करम करो तो उच्छे लोग मिलेंगे तो वहां पर जाके आपको बहुत अध्यधिक सुख भोग मिलेगा तो तो तुमारे इच्छा पूरी कर लोगे तो नीच कर्मों से बच जाओगे वरना नीचा को चले जाओग तो पुर्ण करम करो, दान करो, वरुण देव की पूजा करो, अगनी देव की पूजा करो, इंद्र देव की पूजा करो, काम देव की पूजा करो, जल देव की पूजा करो, वरुण देव आगे उनके मुख, जल देव के जो इंचार्ज हैं, अधिपती हैं, वरुण तो इन देवताओं की पूजा करो, इनको प्रसन करो, ऐसे पुर्ण कर्म करो, हवन करो, दान करो, पुर्ण करो, और ध्यान रखो की, और प्रार्त न करो, कि हमको हे इंदर देव, आपका लोग चाहिए, स्वर्ग लोग चाहिए, तो आप अगर परिपक होगे, ये पुर्ण क कर्म करते करते दान धर्म कर्म करते करते और आपका लक्ष है स्वर्ग लोग में जाने के लिए तो आप चले जाएंगे ये त्रे विद्या ये तीन विद्या जो है साम यजुर और रिक्वेद ये तीन वेद जो है सिखाते हैं इस विद्या को इनमें ये विद्या मिलती है कि किस प्रकार से आप जा सकते हो स्वर्ग में उच्य लोगों में भगवान कहते हैं कि त्रेविद्या माम यह जो मेरी तीन तीन विद्या रूपी वेद हैं सोमपा पूत पापा पवित्र रोगों को सोमपान करने के लिए आकरशित करती हैं कि चलो वाई ऐसे पवित्र काम करो ऐसे पुर्ण कर्म करो जिसे हमको देव लोग मिल जाए तो परिपक्व अवस्था आजया है तो यह शरीर छोड़ करके देव शरीर मिल सकता है संदे नहीं है तो आज सोम्रस का पान करो सोम पाप आप पूत पाप आप पूत यानि पवित्र पापों से मुक्त दो करके पुर्ण कर्म करो पाप करना छोड़ दो कि आंप सोम्रस का पान करेंगे होण देवता लोग सोम्रस पीते हैं यहां लोग आप रंप पीते हैं विसकि पीते हैं यह उस सोम्रस क्या आगे बहुत ओंड्रड डिंजे डी ग्रेडर ने समझें कुछ नहीं देवता लोग इसको नजदीक भी नहीं आने देते सोमरस कुछ ऐसा होगा जिसके पीने से मुँँ में बड़ी खुश वो आती हो और ये दुनिया साथ रंग की दिखाई देती हो रंगीन और भोग करने के लिए आप रष्ट पुश्ट नजर आते हो अफसराओं के साथ भोग करने कीजिए स्वर्ग की अफसराएं मिल जाएंगी आप यानि हजारा गुना अधिक प्रत्वी से वहां उच्छी भोग सामगरियां आपको मिल जाएंगी उपलब दो जाएंगी तो वहां अपनी इच्छाओं पूर्ण करो लेकिन देरता जैसा भोग करते हैं वैसे भोग आपको मिलेंगे जैसा भोग इंद्र करता है ऐसे ही भोग मिलेंगे वहां क्यों नहीं मिलेंगे एकर प्रत्वी पहिएदी कोई देश का समराठ भोग कर रहा हो वह भोग प्रजाबी तो कर सकती है उसका बजीर भी कर सकता है कोई धनाज डाद भी भी कर सकता है कोई प्रजाबी कर सकती है उसमें कोई बड़ी बात थोड़ी है तो वहां जाने पर आपको देवताओं के जैसे भोग मिलेंगे देवताओं का जैसा शरीर मिलेगा जिसमें लाखों वर्ष की उमर हो अजार लाखों वर्ष की उमर हो त्रेविद्या माम सोम पाव पूत पापा ये गेरिष्टवा स्वर्ग थीं प्राथियंती तो लोग यग करते हैं, दान करते हैं, पुर्ण करते हैं, प्रार्थन करते हैं देवताओं से कि हमको स्वर्ग चाहिए और कुछ नहीं चाहिए हे इंद्र देवता, इदन्नममा, स्वाह, ये आउती तुमारे लिए हैं इंद्र देव मेरे लिए नहीं अब मुझे हाती दो, घोडा दो, दासी दो, दास दो, अपसरा दो, सोमरस दो, स्वरग दो, देवताओं का शरीर दो, सब उसमें प्रारतना है, प्रारतना करते हैं, स्वाहा वर्ण दो, हे वर्ण देव, यह आओती, तुमारी है, मेरी नहीं, तुमारे लिए, लेकिन मुझे यह दो वो दो सारी तो हाँ हजार गुना आप ज्यादा भोग कर लो यह छोटे भोग कर रहे हूँ हाँ बड़े भोग कर लो त्रेविद्या माम सोम पाहा पूत पापा यग एर इस्ट वास्व जो यग्यों के यग्य को ही इस्ट देवता मानते हैं यग्यों में ही जिनकी रुची है दानपुर्ण करकर के स्वर्ग में जाने की है देवताओं का यग्य करते हैं वरुन देव का चंद्र देव का इंद्र देव का अगनी देव का वायु देव का स्वर्गतिम और स्वर्ग के लिए प्यारतना करते हैं को गगे तेजनम असलेंद्ष तो स्वर्ग अप्र जाते हैं जो पुल्वों से पुल्डों के साधन करने से पुल्वे दान रूपी एक रूपी साधन जो प्राप्ट हो जाते हैं वो डिया PLC में पहुंच जाते हैं अश्नंति दिव्यान दिवी देव वहां पर दिव्य भोगों को करते हैं देवताओं के भोगों को वो भी करते हैं जैसे देवता भोग करते हैं तेतं भुक्तवा स्वर्ग लोकम विशालं क्षीने पूर्णे स्वर्ग लोकम विशंति एम्त्रे धर्मम अनुप्रपन्ना गता गतं काम कामा लभन्ति भगान स्री कृष्टन कहते हैं कि अर्जुन जब इन ये देव लोगों को प्राप्त कर लेते हैं देवताओं के शरीर को प्राप्त कर लेते हैं भोग विलाश करते हैं हजारों लाक वर्ष तक लेकिन जब इनके भोग करते करते पूर्ण क्षेन होते हैं जैसे कार चलाते चलाते आपकी कार का क्या क्षेन होता है पैट्रॉल पैट्रॉल च्षेन होता है गैस क्षेन हो जाती है तो क्षेन हो जाती है तो क्षेन हो जाती है तो क्या करते हैं आप क्षेन हो जाती है तो गाड़ी ब्रैकडाउन हो जाती है सड़क के साइड मखड़ी कर देते हैं धक्का मारें तो थोड़ी बहुत चलते हैं नहीं नहीं चलते हैं ऐसी ही वह हालत है ज बबंवान के तेत्म व्भ्थ्वा स्वरग लोकं विशालम विशाल सूर्ग लोग को और स्वर लोग के भूगों को भूगते जब ने पूर्ण ख्यान हो जाते तभी मृत्वलोक में वापस गिर जाते तो रहा धाम नाते हैं पिर एक मनुष्य के जिसे चरीर मी आते हैं, कभी कभी तोहां से गिरने वाले ब्रक्षों की यौनि में आ जाते हैं, सुर की यौनि में आ जाते हैं, मनुष्य की यौनि में तो जरूर आई जाते हैं, मृत लोक में गिर जाते हैं, देव लोकों से गिर जाते हैं, वापस गिर रहते हैं मुझे आवा गमन इनका भी लगाई रहता ये वी एक तरह के आशक्त लोग है स्वर्ग के और और वेदों के कर्मकांड के दान पुर्ण के अपनी इंद्री त्रप्ती करने के लिए दान पुर्ण करके बड़े भोग मांते हैं ऐसे यह जैसे कोई माला पैना के और नारियल तोड़े गणिश जी क्या आगे और कहें कि गणपति बापा सब आनंद है सब कुछ दिया आपनी एक मारुती कार और दे दो यह जो यह बस मारुती कर भी दे देता है गनेश जी फिर क्या हों मारुती ब्रेकड़ाउन हो जाएगी फिर जाएके पैधल चलना पड़ेगा फिर आगे फिर गनेश जी को माला लेके आओगे फिर नारियल तोड़ोगे फिर दूसरी माँगे कुछ और माँगोगे तो इस स्वर्ग लोगों के जो प्रेमी लोग है यग दान पूर्ण करकर के इनको वो क्रिया हाथ लग गई तो इस स्वर्ग लोग जाते हैं वह बोग करके और फिर इनके पूर्ण क्षिन होते हैं तो फिर नीचे गिरते हैं फिर वापिस बेदों का सारा रहे के फिर वही कार करने रहते हैं गता गतंग झाते हैं यह भी यह बहुती इक संसार की जूले में झूलते रहते हैं Department जोड़े पिर नीचे तैसे पर अर्चा का जुड़ा पूता रहता हैं का मुक्त यह उते हैं मौक्ष इनको नहीं मिलती, आध्यात्मी जगत इनको नहीं मिलता, वैकुंट जगत भी नहीं मिलता, ब्रह्म जोती भी नहीं मिलती, इनको तो बहुत इक संसार के स्वर्ग लोग से लेके, मरत लोग तक, और कभी अप्राद हो या तो इनको स्वर्ग की योनी में भी जाना पड़ जाए, ब्रक्ष की योनी में भी जाना पड़ सकता है, थोड़ा खत्रा भी है इसमें, वोना बोग विलास तो हैं, इससे इनकी मुक्ष नहीं होती, मुक्ति नहीं होती, ये कर्म करते हैं लिए फल मा मांगते वापिस हो भी सांसारिक फाल इंद्रिय त्रत्ति के लिए स्वर्ग मांगते हैं तेतं भुक्त्वा स्वर्ग लोकम विशालं क्षिणे पुणे मर्च लोकम विशंते और यह भुग विलासों की कामनाओं को लिये हुए और यह गता गतम जाते हैं आते हैं जाते हैं यह इनकी इस्थिती रहती है यह समया है रगवान ने अर्जुन को अनन्य अश्चिंतियं तो मां यह जना पर्युपासते तेसाम नित्य अभ्यूकता नाम योग क्षेम वाम्यम भवान ने कहा कि लेकिन जो भक्त जो जन मुझे अनन्य भाव से मेरा चिंतन करते हैं मित्य युक्तों कर मेरी भक्ती करते हैं अनन्य चेता नय अन्य मेरा भाई बोलती हैं मेरो तो गिरधर गोपाल अरी मैया मेरा तो एक मात्र गिरधर गोपाल ही हैं सब कुछ मेरो तो गिरधर गोपाल दूसरों न कोई मैया मेरो तो गिरधर गोपाल जाके सर पे मुर मुकुट मेरो तो पती सोई मेरो तो गिरधर गोपाल दूसरों न कोई मेरो तो गिरधर गोपाल अस्वन जल सीच सीच भक्ती बेल बोई अब तो बेल पहल गई आन्द फलोई मैया मेरो तो गिरधर गोपाल संतन धिंग बैट बैट लोक लाज खोई अब तो आओ संतन धिंग बैट बैट लोक लाज खोई अंतात मत भाई बंधू आपड़ो न कोई मेरो तो गिरधर गोपाल हे मा मेरा तो एक ही जगे मन है मेरे गिरधर गोपाल की चर्म में मैंने मेरे प्रेम बरे आशों से भक्ती लता भक्ती बेल बोई हैं अब तो इस बेल में इस लता में सुंदर सुंदर मीठे फलानी लगे हैं आओ अब तो बेल फैल गई आनंद फल होई आनंद रूप झाल सुंदर सकत झाल